Ek Pal Tere Sath बैठू प्रभु तुझसे बातें करूं।
यहोवा की इस आज्ञा के अनुसार नूह ने किया, यानी सब कुछ किया। उत्पत्ति का किताब सात अध्याय उसका पांचवां आयत। हमारे लिए ये अच्छा लगता है, जो आसान है, जो हमें अच्छा लगता है, उस बातों का आज्ञा मानना। परंतु नूह यहां पर यहोवा ने जो कुछ उससे बताया वो सब कुछ पूरा किया है। बीमारी का इलाज के लिए किसी डॉक्टर पर जाए तो उनका हर कहना मानना जरूरी है उस बीमारी से छुटकारा पाने के लिए। अधूरा सच्चाई वो झूठ है, गलत है। अधूरा ज्ञान भी खतरा है। हमारे प्रार्थना केवल परमेश्वर को सुनाने के लिए सिर्फ नहीं, परंतु हमारी प्रार्थनाओं में परमेश्वर से हमें सुनना भी है। सुबह के वक्त कितना अच्छा है उनके सामने खामोशी में रहे और वो हमसे बात करे, उनके वचन को पढ़े, वो भी पूर्ण रूप से पढ़े ताकि वो हमें पूर्ण रूप से समझा सके, वो हमसे अपने संदेश को भेजे। सब कुछ यीशु है मेरा, सब कुछ यीशु है, इस दुनिया में मेरे लिए सब कुछ यीशु है, इस दुनिया में मेरे लिए सब कुछ यीशु है। सब कुछ यीशु है मेरा, सब कुछ यीशु है, इस दुनिया में मेरे लिए सब कुछ यीशु है, इस दुनिया में मेरे लिए सब कुछ यीशु है। प्रभु, इस सुबह के वक्त आपके बातों को थोड़े से सुनना नहीं, आपके बातों को पूरे सुनना है और पूरे पूरे आज्ञा मानना है। अपने जीवन को समर्पण करते हैं। आप ही सच्चाई है, आपके सामने झुकते हैं, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। आमीन, आमीन।